इस वीडियो में हम बात करेंगे अगर आप IGNOU से ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड में एमबीए यानी कि master of business administration programme करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं। Admission लेने के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम देना होगा या फिर नहीं देना होगा। IGNOU से ये प्रोग्राम आप कितने साल में कर सकते हैं, इसका ड्यूरेशन क्या है, Admission फीस कितना लगता है और सबसे इंपॉर्टेंट Admission लेने के लिए आपके पास क्या जरूरी योग्यता रहना चाहिए। तो इन सभी चीजों के बारे में डिटेल में जानकारी प्राप्त करने के लिए वीडियो को पूरा देखिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट और नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि सभी अपडेट आपको मिलते रहे। सबसे पहले बात करते हैं Admission के बारे में। अगर आप IGNOU से एमबीए करना चाहते हैं तो आप इसे ओडीएल मोड यानी कि ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड से कर सकते हैं और साथ ही में अब तो आप इसे ऑनलाइन मोड से भी कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड से करते हैं तो इसमें यह रहता है कि आपका सभी काम ऑनलाइन होता है, असाइनमेंट आपको ऑनलाइन सबमिट करना होता है और अब तो आप इसमें एग्जाम भी ऑनलाइन मोड से दे सकते हैं। चलिए मैं आपको सभी चीजें डिटेल में बताता हूं। अगर आप IGNOU से एमबीए करना चाहते हैं ओडीएल मोड से तो आपको इस वाले वेबसाइट से Admission लेना होगा और अगर आप ऑनलाइन मोड से Admission लेना चाहते हैं तो आपको इस वाले वेबसाइट से Admission लेना होगा। IGNOU ने जनवरी 2024 सेशन का Admission स्टार्ट कर रखा है ओडीएल प्रोग्राम का और साथ ही में ऑनलाइन प्रोग्राम का। 31 जनवरी 2024 तक आप Admission का फॉर्म फिलअप कर सकते हैं और Admission ले सकते हैं। लेकिन Admission लेने से पहले आप प्रोग्राम के बारे में सभी जानकारी निकाल लीजिए, जिसके लिए यहाँ पर आपको प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पर क्लिक करना होगा। ओडीएल वाले ऑप्शन में भी और ऑनलाइन वाले ऑप्शन में भी आपको ये ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर आपको एमबीए लिखना होगा। एमबीए यहाँ पर ये जो सर्च का ऑप्शन दिया गया है एमबीए लिखेंगे तो एमबीए के जितने भी प्रोग्राम अवेलेबल है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। लेकिन अगर आप यही ऑनलाइन वाले ऑप्शन में सर्च करेंगे तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक ही देखने को मिलेगा, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। पहले हम ओडीएल के बारे में बात कर लेते हैं। एमबीए का पांच प्रोग्राम अवेलेबल है ओडीएल मोड से। सबसे पहले है MBA master of business administration और ये सब भी एमबीए का ही प्रोग्राम है, लेकिन इसमें थोड़ा सा अलग है। जैसे कि इसको देखेंगे तो ये है master of business administration financial management और ये है ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट और ये है मार्केटिंग मैनेजमेंट का और ये है ऑपरेशंस मैनेजमेंट। जैसे कि मान लीजिए कि आपको सिर्फ मास्टर ऑफ बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन करना है तो सभी में आपको यहाँ पर रीड मोर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। किसी भी प्रोग्राम के बारे में जानकारी निकालने के लिए यहाँ आपको रीड मोर पर क्लिक करना होगा। तो जैसे कि यहाँ पर आपको मोड में बताया जाता है कि ये आपको ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड में ऑफर किया जाता है और यहीं आप अगर ऑनलाइन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखेंगे तो ये आपको ऑनलाइन मोड में ऑफर किया जाता है। और ये जो प्रोग्राम है ये पूरे दो साल का है, आप इसको दो साल में कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन इसमें क्या रहता है कि जो आपका Admission है वो चार साल तक वैलिड रहता है। बीच में अगर आप पढ़ाई को छोड़ देते हैं और बाद में कंटिन्यू करना चाहते हैं, जैसे कि छह महीना बाद, एक साल बाद, तो इसे आप जहां से छोड़ते हैं वहीं से कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि आपका Admission चार साल तक वैलिड रहता है। लेकिन मिनिमम आप इसे दो साल में पूरा कर सकते हैं। और ये प्रोग्राम आपको सिर्फ इंग्लिश मीडियम में दिया जाता है, इंग्लिश मीडियम में ही आपको ये प्रोग्राम कंप्लीट करना होगा।
और ये जो आपका एमबीए प्रोग्राम है, इसमें आप Admission दो सेशन में ले सकते हैं, जनवरी में भी और जुलाई में भी। IGNOU में Admission दो सेशन में होता है, जनवरी में और जुलाई में। दोनों में से किसी भी सेशन में आप Admission ले सकते हैं जब भी Admission स्टार्ट होते हैं। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको और भी इंफॉर्मेशन दिया जाता है, जैसे कि इस प्रोग्राम में अगर आप Admission लेना चाहते हैं तो आपके पास क्या जरूरी योग्यता रहना चाहिए। तो उसके लिए यहाँ पर बताया गया है कि आपका जो बैचलर डिग्री है वो कंप्लीट होना चाहिए और बैचलर डिग्री भी जो आपका है वो कम से कम तीन साल वाला होना चाहिए। मिनिमम तीन साल का बैचलर डिग्री आपने कंप्लीट कर रखा है और इसमें आपका कम से कम पचास परसेंट नंबर होना चाहिए बैचलर डिग्री में। लेकिन अगर आप रिजर्व कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं, जैसे कि S C, S T, O B C, तो इसमें आपको पांच परसेंट का रिलैक्सेशन दिया जाएगा। तो ऐसे में आपका बैचलर डिग्री में पैंतालीस परसेंट नंबर होना चाहिए। और यहाँ पर आपको फीस के बारे में बताया गया है। आपका जो पहला सेमेस्टर रहेगा, दूसरा सेमेस्टर रहेगा और चौथा सेमेस्टर रहेगा, इसमें आपका पर सेमेस्टर फीस रहेगा पंद्रह हजार पाँच सौ रुपए। और यही आपका जो तीसरा सेमेस्टर रहता है तो इसमें आपका आठ क्रेडिट का एक प्रोजेक्ट रहता है, तो इसमें फीस थोड़ा सा ज्यादा है, सत्रह हजार पाँच सौ रुपए। और जब आप Admission लेते हैं तो इसमें आपको रजिस्ट्रेशन फीस और डेवलपमेंट फीस भी देना होता है। रजिस्ट्रेशन फीस रहता है तीन सौ रुपए और डेवलपमेंट फीस रहता है दो सौ रुपए। यानी कि पहली बार जब आप Admission लेंगे तो ये पंद्रह हजार पाँच सौ में आपको पाँच सौ और ऐड करना होगा, यानी कि आपको सोलह हजार का पेमेंट करना होगा। नीचे करेंगे तो यहाँ पर आपको कोर्स के बारे में भी बताया जाता है, जैसे कि फर्स्ट सेमेस्टर में टोटल सात सब्जेक्ट रहेगा तो यहाँ पर आपको दिखा दिया जाता है। सेकंड सेमेस्टर का भी यहाँ पर सब्जेक्ट दिखाया गया है। ऐसे ही थर्ड सेमेस्टर का और फोर्थ सेमेस्टर का भी सब्जेक्ट यहाँ पर आपको दिखा दिया जाता है। और इसी तरीके से यहाँ पर ये जो आपका ऑनलाइन वाला है M B A O L यानी कि ऑनलाइन, इसमें भी आपको सेम डिटेल्स देखने को मिल जाएगा। और नीचे करेंगे तो यहाँ भी आपको यही सब्जेक्ट दिखाए जाते हैं। अब बात करते हैं कि यहाँ पर एमबीए के आपको जितने भी प्रोग्राम दिखाए जाते हैं, अगर इनमें से किसी भी प्रोग्राम में आप Admission लेना चाहते हैं तो कैसे ले सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो इसमें आपको यानी कि IGNOU से अगर आप एमबीए प्रोग्राम करना चाहते हैं ओपन डिस्टेंस लर्निंग मोड से या फिर ऑनलाइन मोड से, तो इसमें आपको कोई भी एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना होगा। जो एंट्रेंस एग्जाम था उसको हटा दिया गया है। अब आपका एमबीए में डायरेक्ट Admission हो जाएगा। बस आपको ऑनलाइन Admission का फॉर्म फिलअप करना होगा, जो भी जरूरी डॉक्यूमेंट है वो आपको अपलोड करना होगा और जितना भी फीस निर्धारित किया गया है ये आपको सबमिट करना होगा, आपका Admission हो जाएगा। वैसे IGNOU में आप Admission कैसे ले सकते हैं, Admission का क्या प्रोसीजर रहता है, उसके लिए आप ये वीडियो देख सकते हैं। इसमें मैंने रजिस्ट्रेशन से लेकर के आईडी कार्ड डाउनलोड करने तक का पूरा प्रोसेस बता रखा है। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है। IGNOU में जब आपका आईडी कार्ड आ जाता है तो मतलब कि आप IGNOU के स्टूडेंट बन चुके हैं। और इसके अलावा अगर आपका ये कंफ्यूजन है कि आपको एमबीए प्रोग्राम IGNOU से करना तो है लेकिन आपको ओडीएल मोड से करना चाहिए या फिर ऑनलाइन मोड से करना चाहिए, तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन से मोड से करना चाहते हैं। लेकिन अगर मैं रहता आपकी जगह तो मैं ओडीएल मोड से करता, क्योंकि मेरे को यही सबसे ज्यादा अच्छा लगता है।
और वहीं बात करें डिग्री के बारे में कि ओडीएल प्रोग्राम का डिग्री और ऑनलाइन प्रोग्राम का डिग्री इसमें क्या अंतर है, तो दोनों का जो डिग्री का वैल्यू है वो सेम ही रहता है। इसके अलावा अगर आपको डिग्री को लेकर के कोई भी कंफ्यूजन है तो आप ये वीडियो देख सकते हैं, इसमें आपको IGNOU के डिग्री के बारे में सब कुछ अच्छे से पता चल जाएगा। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे दे रखा है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और IGNOU से रिलेटेड सभी अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। और आपका कोई सवाल है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।